साथियों, ये आप लोगों का अशिरवाद रहा कि गुजरात में इतने साल तक मुख्यमंत्री रहा और ये बुवा और बभुवा इस दुगनों का मिला लो तो उसे भी ज़्यादा मैं मुख्यमंत्री रहा हूँ पांच साल देश का प्रधान मंत्री रहा हूँ लेकिन सत्ता के इन वर्षों को मैंने खुद की और अपने परिवार की गरीबी दूर करने के लिए कभी इस्तवाल नहें किया साथियों मैंने गल्ती से भी कभी देश के ख़जाने पर गरीब के अधिकार के एक एक पैसे पर कभी हात न लगाया न लगाने दिया मैंने खुद ने कभी जोड तोड करके अमीर बनने का सपना नहीं देखा है नहीं परिवार वालों को कभी ये सपना दिखाया है भाईयों मान लीजे आज तो मेरा शरीर दोड रहा है आप मुझे प्रधान सेवक बनाते चले जा रहे हैं लेकिन 20 साल 25 साल के बाद आगर शरीर भी तो कम जोर हो जाएगा और उस समय जब मैं छुटी लूँगा तो मुझे ढूंड़ना पड़ेगा कहीं किराय का कमरा मिल जाए ताकि मैं वाहर रहने चला जाओं ऐसी जिन्दगी जीकर क्या आया हूँ आज जो लोग मुझे सर्टिपिकेट मांग रहे हैं उनकी संपत्ति से मेरी संपत्ति की जरा तुलना कर लीजे भाई बड़े बड़े बंगले बड़े फामावोस बड़ी बड़ी गाड़िया ए लोग खुद ही सैंकडो करोडों के मालिक इतना ही नहीं इनके रिष्टेदारों को भी अर्बों पती खर्बों पती बनाया है यह सच्चा है कि नहीं भाईयो यह सच्चा है कि नहीं क्या यह गरीबों के लिए किया है कि आपने क्या ये गरीबों की सिवा है क्या इन लोगों ने गरीबों के साथ जिस तरह का बद्दा मजा किया है उन्हें जिस तरह का दोखा दिया है ये इसलिए याद रखाएगा साथियों जब गरीबों ने उन्हें सत्ता दी तो उन्होंने गरीब को ही लूट लिया जब आपने मुझे सेवा का आउसर दिया तो मैंने गरीब के घर मुप्त गैस कनेक्शन पर ध्यान दिया मुप्त बिजली पहुंचाने के लिए दिनलाद लगा रहा उसके घर में सौचाले बने उसके पास बैंक में अकाउंट हो उस गरीब को पांच लाक रुपिय तक मुप्त में बिमार अगर घर में कोई हो जाए तो इलाज की सुविदा मिले उसका जीवन आसान बने मोदी ने तो अपना जीवन इन बातों के लिए खपा दिया आज ये लोग मुझ से मेरी जाती का सर्टिफिकेट नहीं ये लोग इतने निर्दई हो गए हैं और इतने अहंकार चे उपर चड़ गए हैं कि वो मोदी से जाती का सर्टिफिकेट नहीं ये देश के गरीबों से उनकी गरीबी का सर्टिफिकेट मांग रहे हैं